सब्सक्राइब कीजिए रोचक फैक्ट्स बेल ऐकन दबाईए और जाने रोचक बातें से एक है सितला माता खास कर उत्तर भारत में तो रोगों को दूर करने वाली माने जाती है चिकमपक्स यानि चेचक नामक रोग को आम बोलचाल की भासा में माता ही कहा जाता है सितला माता की कृपा पूरे परिवार में बनी रहे इसलिए सीता सब्तमी अश्टमी का उपवास भी रखा जाता है और इस दिन माता की पूजा की जाती है इस उपवास की खास बात यह है कि इस दिन घर में चूला ने जलता और माता के प्रशाद सहीत परिवार के समस जनों के लिए भोजन पहले दिन ही बनाया जाता है यानि बासी भोजन ग्रहन किया जाता है इसी कारण इसे बसोरा आधी भी कहा जाता है क्या है सितला सप्तमी वरत्व पुजा की विधी इस दिन स्वीत पासार रूपी माता सितला की पुजा की जाती है उत्तर भारत में तो विशेश रूप से मा भगवती सितला की पुजा की जाती है इस दिन व्रती को प्रातर काल उटकर सितल जल से स्थनान कर स्वच होना चाहिए तद पस्चात व्रत का संकल पलेकर विधी विधान से मासितला की पुजा करनी चाहिए वो पहले दिन बने हुए यानि बासी भोजन का भोग लगाना चाहिए साथ ही सितला सप्तमी अश्टमी वरत की कथा भी सुननी जाती है रात्री में माता का जागरण भी किया जाए तो बहुत अच्छा रहता है अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सस्क्राइब ना किया हो तो सस्क्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूले